नमस्कार दोस्तों, राहुल गांधी की सजा पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। सजा राहुल गांधी की रुकी है, लेकिन सांसें भारतीय जनता पार्टी की थम गई हैं। 2024 से पहले ये राहुल गांधी और कांग्रेस की बहुत बड़ी जीत है। इस जीत के साथ ही इन सात मोर्चों पर भी राहुल गांधी को विजय प्राप्त हुई है। नंबर वन, राहुल गांधी संसद में मोदी के सामने दोबारा बैठेंगे। नंबर टू, अब वायनाड के सांसद बने रहेंगे। नंबर थ्री, अब 2024 का चुनाव लड़ सकेंगे। नंबर फोर, अब जल्द लोकसभा में दिखाई देंगे। नंबर फाइव, संसद की सदस्यता बहाल की जाएगी। नंबर सिक्स, अब राहुल गांधी से छीना गया बंगला उनको वापस देना होगा। नंबर सेवन, 2024 में राहुल गांधी प्रधानमंत्री पद की दावेदारी कर सकते हैं। राहुल गांधी ने संसद में अडानी और मोदी के रिश्तों पर सवाल उठाए थे। उसके बाद गुजरात की अदालत से दो साल की अधिकतम सजा का फैसला आया था और राहुल गांधी को दो साल की सजा हो गई। अब भारतीय जनता पार्टी के लिए सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि 10 तारीख को नरेंद्र मोदी संसद में मणिपुर पर भाषण देने वाले हैं और 10 तारीख से पहले ही राहुल गांधी संसद पहुंच जाएंगे। फिर से नरेंद्र मोदी को संसद में जवाब देने के लिए मजबूर करेंगे। राहुल गांधी के संसद में दोबारा पहुंचते ही यह संदेश जाएगा कि पूरे सिस्टम से लड़कर, अदालतों में लड़कर, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से लड़कर राहुल गांधी संसद में दोबारा बैठ गए हैं। ये साफ संदेश जाएगा कि सच की आवाज को सत्ता की साजिशें दबा नहीं सकती। इसका असर 2024 के चुनावों में भारतीय जनता पार्टी के लिए जहर का काम करेगा। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने राहुल गांधी की सजा पर रोक लगाने से पहले बहुत क्लियर कहा कि ट्रायल कोर्ट ने, मतलब गुजरात की निचली अदालत ने अधिकतम सजा देने में गलती की है। नीचे की अदालतों ने यह नहीं बताया कि अधिकतम सजा देने की वजह क्या थी। अगर सजा एक साल ग्यारह महीने भी दी जाती तो भी राहुल गांधी की सदस्यता नहीं जाती। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की यह टिप्पणी उन तमाम साजिशों के मुंह पर जोरदार तमाचा है जो अपने विरोधियों को रास्ते से हटाने के लिए सिस्टम को हथियार की तरह इस्तेमाल करती हैं। राहुल गांधी के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि शिकायतकर्ता पूर्णेश मोदी का मूल उपनाम मोदी नहीं है और उन्होंने बाद में अपने नाम के आगे मोदी जोड़ा है। राहुल ने अपने भाषण के दौरान जिन लोगों का नाम लिया था उनमें से एक ने भी कोई मुकदमा नहीं किया है। मोदी समुदाय में केवल वही लोग पीड़ित हैं जो भाजपा के पदाधिकारी हैं, वही मुकदमा कर रहे हैं। अब दूसरी तरफ मोदी सरनेम वाले मामले में शिकायतकर्ता पूर्णेश मोदी की तरफ से वकील महेश जेठमलानी ने तर्क दिया कि पूरा भाषण 50 मिनट से अधिक समय का था और भारत के चुनाव आयोग के रिकॉर्ड में भाषण के ढेर सारे सबूत और क्लिपिंग संलग्न हैं। जेठमलानी का कहना है कि राहुल गांधी ने खराब नियति से एक पूरे वर्ग को बदनाम किया है। अब इसी के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गुजरात हाई कोर्ट का फैसला काफी दिलचस्प है, राहुल गांधी की सजा कम भी हो सकती थी। वो जानना चाहते हैं कि अधिकतम सजा क्यों दी गई। कोर्ट का मानना है कि अगर जज ने एक साल ग्यारह महीने की भी सजा दी होती तो भी राहुल गांधी अयोग्य नहीं ठहराए जाते।
कांग्रेस इसे सत्य की जीत कह रही है दोस्तों, और बहुमत की भारतीय जनता पार्टी की सरकार को ललकार कर ये कह रही है कि आ रहा हूं, मतलब राहुल गांधी संसद में फिर से आ रहे हैं और सवाल जारी रहेंगे। राहुल गांधी के इस पूरे प्रकरण में भारतीय जनता पार्टी की हार हुई है दोस्तों। कांग्रेस ने प्रधानमंत्री को सवालों से भागने वाला प्रधानमंत्री साबित कर दिया है। राहुल गांधी की सदस्यता छीनने का, उनका घर छीनने का जिस किसी का भी आइडिया था, जिस किसी का भी आइडिया उनको दो साल की अधिकतम सजा दिलवाने का था, जिस किसी का भी आइडिया राहुल गांधी को संसद से बाहर करवाने का था, उसका आइडिया फ्लॉप हो गया है, फेल हो गया है। इस आइडिया ने बीजेपी का नुकसान किया है। जिस आदमी को पप्पू खुद बीजेपी ने साबित किया था, उसी आदमी को पावरफुल नेता खुद बीजेपी ने बना दिया है। गुजरात की अदालतों में जो राहुल गांधी अपराधी थे, सुप्रीम कोर्ट उन्हीं गुजरात की अदालतों से पूछ रहा है कि अधिकतम सजा किस बिहाफ पर दी। अभी के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और मुस्कुरा कर कहते हैं कि सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।